नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राशिद अली और आप देख रहे हैं Janhit Awaz. बात करेंगे राजधानी दिल्ली की, जहां दिल्ली की सड़कों पर अभी भी किसी जगह तनावपूर्ण है। वो कौन सी जगह है जिसे आप देख रहे हैं? शनिवार के दिन एक शोभा यात्रा निकाली जाती है और उस शोभा यात्रा में शोभा ही नहीं होती। मैं बात कर रहा हूं जहांगीर इलाके की, जहांगीरपुरी। इस मामले में आखिर क्या अपडेट है? सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि आज इस मामले में विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल पर एफआईआर दर्ज की गई है। वो इसलिए क्योंकि शोभा यात्रा निकालने की इन्होंने अनुमति नहीं ली थी। अब सवाल ये बनता है कि जब अनुमति नहीं दी थी तो वहां मौजूद पुलिस वाले कैसे थे? इस मामले में अब तक क्या हुआ है, कैसे मामला हुआ, कैसे वहां पर हिंसा हुई, हिंसा के दौरान क्या वारदातें हुई और अब तक इस मामले में क्या हुआ है, ये मैं सभी आपके साथ विस्तार से चर्चा करूंगा। सबसे पहले जानते हैं एक पक्ष की बात जो कि वहां पर रैली निकाल रहे थे। विश्व हिंदू परिषद हो या फिर बजरंग दल हो, हनुमान जयंती के मौके पर शनिवार के दिन करीब पांच साढ़े पांच बजे ये लोग शोभा यात्रा निकाल रहे थे। इस दौरान जहांगीरपुरी का सी ब्लॉक, जो काफी चर्चाओं में आ गया है, वहां से यात्रा निकल रही थी। मस्जिद के ठीक सामने की वारदात है जब ये लोग वहां खड़े होके नारेबाजी करते हुए निकल रहे थे। लेकिन यात्रा निकाल रहे लोगों का ये कहना है कि हम केवल 50 से 60 या 70 की गिनती में थे और कोई नारेबाजी नहीं हो रही थी, कोई हल्ला हुड़दंग नहीं हो रहा था, हम शांति से जा रहे थे। जब हम मस्जिद के पास पहुंचे, जो कि सी ब्लॉक की जामा मस्जिद है, उसके पास पहुंचे तो अचानक वहां से पत्थर आने शुरू हो गए, आवाजें लगनी शुरू हो गई और कुछ लोग आने शुरू हो गए जिन्होंने मारधाड़ करनी शुरू कर दी। बस वहीं से मामला शुरू हो गया और यहां से एक भीड़ ने हिंसक रूप ले लिया। अब जबकि इसके उलट मैं आपको दूसरी तरफ लेके चलूं, जो दूसरा समुदाय है वो क्या कहता है ये भी आप गौर से सुनिए। उस दौरान एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन यात्राएं निकाली गई। दूसरा समुदाय जो कि मुस्लिम समुदाय है, उसका साफ कहना है कि ये लड़ाई आखिर तीसरी यात्रा में ही क्यों हुई, पहले दो यात्रा इतनी शांति से क्यों निकल गई। जाहिर सी बात है कई सवाल उठते हैं, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन इस समुदाय का क्या कहना है पहले आप ये जान लीजिए। पहली यात्रा निकल गई, दूसरी यात्रा निकल गई और जब तीसरी यात्रा निकली तो करीब पांच साढ़े पांच का वक्त था, जो कि नमाज का टाइम होता है। असर की नमाज के लिए लोग मस्जिद में गए थे। जाहिर है कि रमजान का पाक महीना चल रहा है और रमजान के पाक महीने में हर शख्स जो रोजा रखता है, जो रोजा नहीं भी रखता, वो नमाज अदा करने जाता है। और पांच साढ़े पांच का वो वही वक्त था जब लोग नमाज अदा करने गए थे, यात्रा निकल रही थी और मस्जिद के आगे आकर ये लोग रुक गए, ऐसा मुस्लिम समुदाय के लोगों का कहना है। वहां खड़े होकर ये लोग नारेबाजी करने लगे। जब मस्जिद से निकलकर वहाँ के लोगों ने बड़ी तहजीब से कहा कि भाई आप लोग यहाँ यात्रा निकाल रहे हैं, अब यहाँ आप रुक गए, हो सके तो आप अब आगे चले जाइए, नमाज का टाइम हो रहा है। लेकिन इस बात पर यात्रा निकाल रहे लोगों ने या फिर उनमें जो शामिल लोग थे वो भड़क गए और उन्होंने तुरंत वहां बहस शुरू कर दी और उसके बाद मस्जिद के अंदर दाखिल होने की कोशिश करने लगे और वहां पर भगवा झंडा लहराने की भी कोशिश की। बस यही एक मुद्दा था जो कि जिससे बात बिगड़ गई और इस घटना ने हिंसक रूप ले लिया। उसके बाद क्या होता है, दोनों समुदाय के बीच पत्थरबाजी होती है, हथियार की बात भी सामने आती है, गोलीबारी होती है। ऐसा आपने वीडियोस में देखा होगा कि एक शख्स ने जिसने गोलीबारी की है उसको पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है, सोनू शेख उसका नाम बताया जा रहा है। अब यहीं से मुद्दा शुरू हो जाता है और उसके बाद तीन दिन बाद भी ये मामला थमता नहीं है। उसके बाद भी वहाँ माहौल शांतिपूर्ण नहीं है। मैं बता रहा हूँ आपको कि अभी भी वहाँ के लोग तनाव में हैं, शांति वहाँ बिल्कुल नहीं है। लेकिन इस मामले के बाद जब वहाँ हिंसा हो गई है उसके एक दिन बाद भी मस्जिद के सामने वहां पर नारेबाजी होती है। आप लोग सोच सकते हैं जब एक जगह जहां पर हिंसा हुई हो वहां पर इतनी पुलिस फोर्स मौजूद हो और सुरक्षा व्यवस्था वहां पर पुख्ता कर रखी हो, इंतजाम कर रखे हो, उसके बाद भी वहां लोग आते हैं और मस्जिद के सामने नारे लगा के जाते हैं और ये कहते हैं कि जो नारे नहीं लगाएगा, जो जय श्री राम नहीं बोलेगा, वो इस देश का नहीं है, वो हिंदू नहीं है और इस देश में रहना होगा तो जय श्री राम कहना होगा। ऐसा हिंसा के बाद एक दिन बाद की ये घटना है। अब मैं आपको इस मुद्दे पे लेके चलता हूं कि आखिर वहां क्या-क्या हुआ। इस मामले की जांच आगे बढ़ी है। पुलिस ने बजरंग दल हो या विश्व हिंदू परिषद हो, इन पर मामला दर्ज कर लिया है। और जो लोग अभी तक ये कह रहे थे कि इसमें एक समुदाय की गिरफ्तारी क्यों, केवल मुस्लिम समुदाय की गिरफ्तारी हो गई है, पंद्रह लोग शायद पकड़ लिए हैं, आखिर ऐसा क्यों क्यों तो मैं उन्हें बता दूं ऐसा नहीं है। इसमें दोनों समुदाय से गिरफ्तारी हुई है और सात लोग दूसरे समुदाय के भी पकड़े गए हैं, जिसमें दो नाबालिग भी शामिल हैं। और अभी तक इस मामले में जांच चल रही है, वहां पुलिस फोर्स पूरी तैनात है। और अब ये सवाल उठते हैं कि आखिर ये साजिश थी या क्या था। अगर ये साजिश थी तो इस साजिश के पीछे कौन है, और अगर ये मामला जो अगर ये हिंसा अचानक हुई है तो फिर ये पुलिस ने संभाली क्यों नहीं? जब इतनी 200-400 की गिनती में मौजूद लोग थे तो वहां केवल छह पुलिसकर्मी क्या कर रहे थे? सवाल उठता है कि अगर ये हिंसा अचानक हुई है तो पुलिस वहां पर क्या कर रही थी, क्यों मौजूद नहीं थी, और अगर ये साजिश है तो इसका मास्टरमाइंड कौन है? बहरहाल इस इस घटना का जो मास्टरमाइंड है वो अंसार को बताया जा रहा है, जो कि अंसार इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड बताया गया है। सोशल मीडिया पर उसकी वीडियो वायरल हो रही है, लेकिन एक वीडियो में आपको मैं बता दूं उसका दूसरा रूप भी देखने को मिला है, जिसमें वो एक बच्चे को, जो कि धारदार हथियार है उसके हाथ में, और उस बच्चे को अंसार समझाते हुए नजर आ रहा है और ये कहता हुआ आ रहा है कि ये आपके लायक चीज नहीं है बेटा, आप पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, अपने भविष्य पे ध्यान दीजिए, आपको किससे खतरा है। जाहिर है वो वीडियो तो बहुत अच्छी है, लेकिन अंसार का नाम इस घटना में जिस लिए जोड़ा है, जिस बात का जिक्र किया है, वो बहुत ही खराब है। अब ये जांच का विषय है कि आखिर अंसार की इस हिंसा में क्या भूमिका थी। जब मस्जिद के बाहर यात्रा पहुंची तो अंसार उस भीड़ को वहां रोकने के लिए गया था, मामला सुलटाने के लिए गया था, या फिर भीड़ में आग लगाने के लिए काम गए थे, या फिर भीड़ में आग लगाने का उन्होंने काम किया था। जाहिर है दोनों ही बातें और कई सवाल या निशान यहां पर खड़े होते हैं, जो कि अभी जांच चल रही है, पुलिस की भी जांच चल रही है और देखना होगा कि आखिर इस मामले में क्या निकलकर सामने आता है, क्योंकि 2020 के बाद ये पहला मामला है जब 2022 में दिल्ली की सड़कों पर ये हिंसा भरा माहौल देखा गया हो। तो तब तक के लिए दीजिए इजाजत और देखते रहिए Janhit Awaz.